Fraud Registry क्या है? क्यों RBI ने Fraud Registry बनाने का ऐलान किया? क्या होगा इससे फायदा? साथ ही ये भी जानेंगे कि ऑनलाइन बैंकिंग फ्रॉड से बचना कैसे है। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, मैं हूं आपके साथ जूही सिंह। आज हम बात करेंगे Fraud Registry के बारे में। देश भर के अलग-अलग इलाकों में लोगों के साथ धोखाधड़ी की बढ़ती घटनाओं को देखते हुए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने Fraud Registry बनाने का फैसला किया है। सबसे पहले तो ये जानते हैं कि Fraud Registry है क्या। RBI के अनुसार इसमें फिनेंशियल फ्रॉड से जुड़े सभी तरह के डेटाबेस को शामिल किया जाएगा। इसके अलावा इस डेटाबेस में फ्रॉड करने वाली वेबसाइट्स, फ्रॉड करने वाले लोकप्रिय मोबाइल फ़ोन नंबरों की लिस्ट, डिजिटल फ्रॉड में इस्तेमाल होने वाले तौर तरीकों का जिक्र होगा, ताकि ऑनलाइन फिनेंशियल फ्रॉड करने वाले अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई की जा सके। डेटाबेस से मिली जानकारी के आधार पर RBI लोगों को फ्रॉड से बचाकर मुकम्मल इंतजाम करेगा। RBI का दावा है कि Fraud Registry में दर्ज डेटाबेस से फ्रॉड की घटनाओं को रोकने में मदद मिलेगी। रजिस्ट्री में जिन जिन वेबसाइट्स और फोन नंबरों को दर्ज किया जाएगा, वो नंबर और वेबसाइट्स ब्लैकलिस्ट कर दिए जाएंगे। इससे इन नंबरों या फ्रॉड करने वाली वेबसाइट का इस्तेमाल नहीं हो सकेगा। रिजर्व बैंक के मुताबिक Fraud Registry बनाने से पहले अलग-अलग पक्षों से बात हो रही है और अंतिम निर्णय बातचीत के बाद ही लिया जाएगा। इसमें पेमेंट सिस्टम और सुपरविजन कंपनियों से बात चल रही है। योजना के अनुसार पेमेंट सिस्टम कंपनियों को इस रजिस्ट्री का एक्सेस दिया जाएगा, जिससे कि कंपनियां रियल टाइम में फ्रॉड की घटना के बारे में जान सकें। इसके बाद फ्रॉड का डेटा आम लोगों के लिए प्रकाशित किया जाएगा, ताकि जोखिम से बचाव के लिए लोग एहतियात बरत सकें। लोगों को यह पता चल सके कि पेमेंट या बैंकिंग से जुड़े काम में किस तरह सावधानी बरतनी चाहिए। रिजर्व बैंक ने कहा है कि क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी यानी सीआईसी के ग्राहक पर reserve bank integrated ombudsman scheme के तहत आएंगे। यहाँ ओम्बुड्समैन स्कीम का अर्थ है लोकपाल योजना। इसी लोकपाल योजना के तहत दर्ज शिकायतों को साझा करते हुए रिजर्व बैंक ने बताया कि साल 2021-2022 के दौरान 4.1 लाख शिकायतें मिली, जबकि पिछले वर्ष 3.82 लाख शिकायतें प्राप्त हुई थी। पिछले वित्तीय वर्ष में सत्तानवे दशमलव नौ प्रतिशत मामलों का निपटारा किया गया था। किसी भी तरह के बैंकिंग फ्रॉड से बचने के लिए रिजर्व बैंक की सलाह है कि अपने बैंक अकाउंट की जानकारी कभी भी किसी को ना दें। अगर फ्रॉड हो भी जाए तो फौरन इसकी जानकारी बैंक को दी जानी चाहिए, ताकि खतरे को कम किया जा सके।
अपने फ़ोन और डिवाइस पर कोई भी अनजान ऐप डाउनलोड नहीं करना चाहिए। बैंक, एनबीएफसी या ई वॉलेट की आधिकारिक Website पर जाकर ही इस्तेमाल किया जाना चाहिए। ऑनलाइन बैंकिंग फ्रॉड के अलावा देश भर में ऐप बेस्ड इंस्टेंट लोन कारोबार पर भी RBI ने हंटर चला दिया है। अक्सर आपको बहुत सारे फ़ोन कॉल्स आते होंगे जिसमें ये कहा जाता है कि किसी भी तरह का कोई लोन चाहिए तो आपको झट से लोन मिल जाएगा, यानी कि जितना भी लोन चाहिए आपको वो तुरंत मिल जाएगा, वो भी बिना तामझाम के। और कई बार ऐसा देखा भी गया है कि लोग इनके झांसे में आ भी जाते हैं। दरअसल इस तरह के जितने भी ऐप्स होते हैं वो ग्राहकों को बहुत तरह के ऑप्शंस देते हैं, जिससे कि ग्राहक को लगता है कि इससे ज़्यादा सुविधाजनक कुछ हो ही नहीं सकता है। तो ऐसे में RBI ने सबसे पहले इन ऐप से लोगों को बचने के लिए कहा है, साथ ही सावधान रहने के लिए भी कहा है, क्योंकि खबर ये आई थी कि कर्ज से परेशान होकर आंध्र प्रदेश के तीन लोगों ने सुसाइड कर लिया। तो इसी को लेकर RBI ने सवालों के घेरे में आए डिजिटल मनी लॉन्ड्रिंग ऐप्स को लेकर ग्राहकों को सचेत रहने की चेतावनी दी है और सीधे तौर पर कहा है कि इस तरह की कोई भी लुभावनी ऑफर आती है तो आप यहाँ लोन लेने के बजाय इसकी शिकायत ज़रूर करें। अब ये मामला सामने कैसे आया, हम ये भी आपको बताते हैं। दरअसल गुरुग्राम और हैदराबाद में कुछ इस तरह के ऐप्स और सेंटर्स चल रहे थे, जहां छापेमारी की गई। छानबीन में पता चला कि ये सारा जो धंधा है जकार्ता से चलता है और इसमें चीनी नागरिकों के शामिल होने को लेकर भी संदेह जताया जा रहा है। हैदराबाद के जॉइंट कमिश्नर अश्विनी मोहंती ने बताया कि इन चारों ऑफिस में 30 लोन ऐप्स चलाए जा रहे थे, जिन पर छापा मारा गया, तब जाकर इस मामले का खुलासा हुआ। अब परेशानी का आलम कुछ यूं है कि हैदराबाद के एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर और एक महिला एग्रीकल्चर ऑफिसर सहित तीन लोग सुसाइड कर चुके हैं। हुआ ये कि इस तरह के जो ऐप्स होते हैं या फिर इस तरह के जो कॉल सेंटर्स चलते हैं, उनके तरफ से लुभावने ऑफर्स देकर आपके अकाउंट में पैसा डाला जाता है और फिर बार-बार आपको कॉल करके परेशान किया जाता है, क्योंकि आपको लोन डिफॉल्टर की लिस्ट में डाल दिया जाता है। अब अगर आप लोन चुकाने में ज़रा सी भी देरी करेंगे तो कॉल कर कर के आपको इतना ज़्यादा परेशान किया जाता है कि ऐसी नौबत आ जाती है। अब ऐसा भी नहीं है कि लोगों ने शिकायत नहीं की। पुलिस का ये भी मानना है कि ऐसी काफ़ी सारी शिकायतें आए दिन उसके पास आती रहती है। इसी के बाद संज्ञान लेते हुए RBI ने लोगों को कहा कि जब भी इस तरह के कोई फ़ोन कॉल्स या फिर कोई ऐप्स पर आप जाते हैं और आपको लुभावने ऑफर्स देकर आपको लोन दिया जाता है, तो सबसे पहले आपको इसे अच्छी तरह से जांच परख लेना चाहिए और इसके बाद ही कोई कदम आगे बढ़ाए। RBI ने कहा है कि इसके साथ ही ये भी चेक करें कि जो लोन आप ले रहे हैं वह किसी रजिस्टर्ड एनबीएफसी द्वारा ही दिया जा रहा है या नहीं। यानी जो भी कंपनी आपको लोन दे रही है उसमें ये स्पष्ट होना चाहिए कि वह कहाँ से लोन दिया जा रहा है। साथ ही डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म में उस बैंक और एनबीएफसी का खुलासा ग्राहकों के सामने ज़रूर करना चाहिए।
और इसके माध्यम से ही लोन दिया जाना चाहिए। साथ ही अगर इस तरह की कोई भी जानकारी आपको मिलती है तो उनकी Website पर जाकर पूरी डिटेल खंगाली भी जा सकती है। मतलब कि लोन लेने के पहले जहां से भी आप लोन ले रहे हैं उसको अच्छे से जान परख लीजिए और इसके बाद ही आगे कोई कदम उठाइए। अब ऐप के जरिए कर्ज देना कंपनियों के लिए काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने डिजिटल लोन के लिए सख्त नियम बनाए हैं। इसके तहत केंद्रीय बैंक ने कहा कि डिजिटल ऋण सीधे कर्ज लेने वाले के बैंक खाते में जाना चाहिए, न कि किसी तीसरे पक्ष के माध्यम से। आपको बता दें कि RBI ने 13 जनवरी 2021 को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म और मोबाइल ऐप के जरिए लोन देने सहित डिजिटल उधार पर एक टास्क फोर्स का गठन किया था। भारत समेत दुनिया के कई हिस्सों में आज के दौर में तेजी से डिजिटल ट्रांजैक्शन चल रहा है। अब हर कोई कैशलेस पेमेंट कर अब हर कोई कैशलेस पेमेंट पर जोर दे रहा है। भारत में आज बेहतर इंटरनेट कनेक्शन, स्मार्टफोन के जरिए डिजिटल ट्रांजैक्शन को बढ़ावा दिया जा रहा है, जिसके जरिए हर कोई छोटी-छोटी पेमेंट भी ऑनलाइन ही कर रहा है। लेकिन ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की अपनी भी कई खामियां हैं, जिसकी वजह से कई लोग साइबर फ्रॉड का शिकार हो जाते हैं। यानी आए दिन लोगों के साथ ठगी के मामले भी लगातार सामने आ रहे हैं। ऐसे में कुछ सावधानियां रखकर आप इस तरह के फ्रॉड से खुद को बचा सकते हैं। जब भी आप ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए किसी भी ऑनलाइन पेमेंट ऐप पर अपना लॉगिन आईडी बनाते हैं तो आपको एक यूपीआई पिन भी मिलता है। ये पिन काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है क्योंकि इसी से आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं। ऐसे में साइबर अपराधी कई बार आपसे ये पिन जानने के लिए तरह-तरह के लालच देने के लिए फ़ोन कॉल करते हैं। इसलिए ये बेहद ज़रूरी है कि इस पिन को आप किसी के साथ शेयर ना करें। अगर आप ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं या फिर किसी को ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ पेटीएम, भीम और गूगल पे से ही भुगतान करना चाहिए। ये सभी प्लेटफॉर्म्स काफ़ी ज़्यादा भरोसेमंद है। इन पर किसी भी तरह के फ्रॉड से बचने में मदद मिलती है। अक्सर लोग कई सारे थर्ड पार्टी लिंक्स का इस्तेमाल करके अपना पैसा ट्रांसफ़र करते हैं, जो कि सेफ नहीं है। असल में थर्ड पार्टी लिंक्स आपके ऑनलाइन रिकॉर्ड को हैक कर लेते हैं, जिसके बाद ये आपके सारे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को मॉनिटर करने लगते हैं और धीरे-धीरे आपके बैंक अकाउंट तक पहुंच जाते हैं, फिर आपके पैसे भी निकाल लेते हैं। तो जब भी आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो इस दौरान इन बातों का ध्यान रखें और ख़ुद को फ्रॉड का शिकार होने से बचाएं। आज के लिए मेरे साथ बस इतना ही। देखते रहिए News World India.